बिश्वर रगदान दिवस हर वर्ष 14 जून को मनाया जाता है। विश्वर स्वास्त संगठन दुआरा इस दिन को रगदान दिवस के रूप में घोसित किया गया है। वर्ष 24 में स्थापित इस दिवस का उद्देश है सुरक्षित रगद उत्पादों को की आवशकता के बारे में जागरुटा बढ़ाना और रगदाताओं के सुरक्षित जीवन रखषक रगद के दान करने के लिए उन्हें प्रोसाहित करना है। विश्वर रगदान रिवस के आवसर पर ही गोरखपुर के निताजी सुवाज चंदर बोष जीला चिकसाले दोरा रगदान जागरुटा पर एक गोश्टी का आयोजन शुकरवार को चिकसाले परिसर में किया गया। इस उसर पर मुख्य अतीती के रूप में जीला चिकसाले के सीमो डॉक्टर एस के तिवारी, परमुक अधिक्षक आर के गुपता, अधिक्षक एक के सिर्वास्तव, वरुष होमेपेतिक डॉक्टर के एन सिंग, डॉक्टर एस के यादो सहीत, कई चिकसक और गण माने जुद रहे, गोश्टी के दौरान चिकसकों ने लोगों को रगदान के प्रती जागरूप किया, इस मौके पर सीमो डॉक्टर एस के तिवारी ने कहा कि रगद हम सब के जीवन का एक प्रमुक हिस्सा है, जिसे ना तो कोई फैक्टरिया निर्मित करती है और ना ही इसे बा हमारी अपीर है आप सबसे, कि आप ऐसी संस्नाओं से हैं जिसके पास संख्याबल बहुत है, कि आप पहुतायत में लोगों को प्रेरित करें, कि वो आके रगदान करें जेक्टे, ब्लडबैंक, बैंक लगा है वोड इसमें, जहां बैंक की बात आती ही वहां जब तक कुछ जमा नहीं करिये, निकासी कैसे हो, मिलेगा नहीं कुछ, हम भी अपना पैसा बैंक में जमा करतें, तभी तो A.T.M. से निकालते हैं या चेक से निकालते हैं, या कैश चलता ही है देनलेंज से, आप स्वैक्चिक रखताता है, दान करता है, वो किसी के काम में आता है, अभी आपको बताया गया है, एक बाटल से हम चार जिंदगी बचा सकते हैं, हमारे ऐसी मशीने लग गई हैं, इससे हम चीजों को सेपरेट कर लेते हैं, बलट में जो चार कहीं नहीं मिलेगा खून, केवल हमारे से, दुसरे पर दुसरे से, कहीं बजार में नहीं मिलेगा, कहीं आपको किसी फैक्टरी में नहीं बनेगी, कोई धंग से आप नहीं पास है, ये मनुष्य मनुष्य को ही देता है, जानवर भी मनुष्य को नहीं दे सकता, मनुष्य ही मनुश्य को देता है यह बहुत ही पुड़े का काम है सब कुछ डॉक्साम ने डिटेल में बताया कौन दे सकता है 18 साल से 60 साल का कोई विवेक है महिला हो पुरुष हो हिंदू हो मुसल्मान हो सिको इसाई हो कोई भी रख्तदान कर सकता है और कौन नहीं दे सकता तो हम कहेंगे कोई ऐसा नहीं जो नहीं दे सकता हां कौन से ऐसे लोग है जो कहेंगे कि मैं देने को तयार हूँ लेकिन अभी हमारे डॉक्टर रिनमुरेट कर रहे थे कि उनका हम नहीं लेते हैं उसमें उन्होंने बताया कि स्वें कैंसर से पीडित है इम्मुनो कॉंप्रमाईज पेशन्ट है वजन कम है बिमार है शुगर अन्कंट्रोल्ड है ऐसे बहुत सारे लोगे जो कीम्या का हुद पेशन्ट है ऐसे लोगों का या गरको थी माता है धात की माता है उनका बलड लेने से मना करते हैं ऐसा नहीं है कि जब तक कोई धूद पिला रही तब तक मना है, बाद में वो दे भी सकते, तो ऐसे लोगों का हम नहीं लेते, अन्यता देने को घ्लट कोई भी इस उमर के बीच इतने वजन और इतनी हिमोगलूमीन वाला दे सकता है, तो इसमें बढ़ चड के हिस्सा लेनी की जरूरत है, और इसके फायदे में गिनाए थे, डॉक्सर ने, हम ये खून देगे जो कम पड़े लिखे लोगा, आप लोगों में नहीं, आप सब बहुत ही यहां चेक्टन्ने लोग बैठे हैं, जंता में ये मैसेज रहती है, कि आरे यार कमजोरी आजाए, जमान बढ़ता अपने बाप को खून देने को तयार नहीं है अरे कमजोरी आजाए, ये भ्रान भी है बिल्कुल, मैंने कई बार खून च्वैम दिया है, और मेरा खून प्रेशियस है, ये लोग रूट लेंगे, क्योंकि मैं नेगेटिव बी का हूँ, और कोई कमजोरी नहीं आता, और एक आदे घंडे के आराम के बाद आप उतना ही फुर्टीले बदके उससे अधिक फुर्टीले क्यों, एक जोश आपके अंदर भर जाता है कि मैंने आज खून दान किया है किसी के एक खाम दिवस मनाया जाएगा पूरे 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 बिश्मी और उसके तहर आ है कि खून देने से किसी भी प्रकार की कोई समजोरी नहीं आती, कोई तकलीफ नहीं होती, आप चार लोगं के जिम्री बचा सकते हैं और खून ना कहीं फैक्ट्री में मिलेगा, ना किसी दवाई के दुकान में मिलेगा, खून देने से ही होता है, इसको नालियों में ना ब ये मेर संधिश